नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम इस वीडियो में GEOMETRY चैप्टर से ही जो कंसेप्ट है रोम्बस, उसको कवर करेंगे, उसके जो बेसिक बेसिक कंसेप्ट है उनको देखेंगे और फिर क्वेश्चन फिर क्वेश्चन PRACTICE करेंगे। तो रोम्बस हो तो रोम्बस होता क्या है? रोम्बस होता है ऐसा पैरेललोग्राम जिसकी चारों साइड इक्वल हो, उसे हम क्या बोलते हैं, रोम्बस कहते हैं। पहले ये बताओ, पैरेललोग्राम आपने अभी तक कवर कर लिया तो उसकी क्या डेफिनेशन है? पैरेललोग्राम भैया जिसके आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती हैं वो हमारा पैरेललोग्राम होता है। और एंगल कौन से होते हैं? एंगल ए, जो एंगल ए है वो बराबर होगा एंगल सी के, जो एंगल ए होगा वही एंगल सी होगा, और एंगल बी बराबर होगा एंगल डी के। अच्छा जी, रोम्बस में क्या होता है? रोम्बस होता है भैया जिसके चारों साइड बराबर हों, ये साइड भी ए, ये साइड भी ए, ये साइड भी ए, ये साइड भी ए। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये बात समझ में आई होगी, चारों साइड इक्वल हों। अच्छा, रोम्बस में एंगल का क्या सिस्टम है? रोम्बस में जो एंगल की पोजीशन यहाँ पे वही एंगल की, जो एंगल की पोजीशन पैरेललोग्राम में है वही एंगल की पोजीशन यहाँ पे रोम्बस में होती है। एंगल ए बराबर होगा एंगल सी के, एंगल बी बराबर होगा एंगल डी के। अच्छा जी, अब यहाँ पे आ जाओ आप इस पैरेललोग्राम में। जब ये दोनों भुजा भाई, आ, ये देखो यहाँ पे, ये जो हमारी ए डी और बी सी है, अगर ये एंगल मैं लेट कर लेता हूँ अल्फा है, तो ये एंगल कितना होगा भैया? ये होगा 180 डिग्री माइनस में अल्फा। ये किससे हुआ? दो पैरेलल साइड से जब हम एक ट्रांसवर्सल लाइन गुजारते हैं तो मैंने आपको बताया था ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इन दोनों एंगल का सम होता है 180 डिग्री होता है भाई। तो यहाँ पे ये लाइन बी सी पैरेलल है किसके भैया? ए डी के, और उनमें से ये जो हमारी ए बी है ये काट रही है, ये एंगल अल्फा है तो ये इन दोनों एंगल का सम कितना होगा? 180 डिग्री होगा। ये अल्फा है तो ये कितना होगा भाई? 180 डिग्री माइनस में अल्फा। भाई साहब ये वाला कंसेप्ट आप यहाँ पे अप्लाई कर दो, ये अल्फा है, इन दोनों एंगल का सम इसका और इसका 180 डिग्री होगा। अच्छा जी, आ, कैसे होगा? ये दो पैरेलल लाइन की वजह, तो कैसे होगा? ये दो पैरेलल लाइन थी उसकी वजह से। ये कंसेप्ट मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया होगा GEOMETRY चैप्टर के, ये दो पैरेलल लाइन। अब यहाँ पे आप आ जाओ, ये 180 डिग्री माइनस में अल्फा है। अब आप देखो इन दो लाइन को, जो ए बी है और डी सी है, ये दो पैरेलल लाइन है, ये ट्रेवर्स लाइन है, इस एंगल का और इस एंगल का सम 180 डिग्री होगा। ये 180 डिग्री माइनस में अल्फा है, अरे ये एक एंगल हमारा 180 डिग्री माइनस में अल्फा है, ये एंगल कितना होगा भाई? इन दोनों का सम कितना होगा? ये अगर हम मान लेते हैं कोई भी एंगल, तो इन ये एंगल कितना होगा भाई? 180 डिग्री माइनस में अल्फा ये है, तो इसमें से हम 180 डिग्री माइनस इन सम होगा ना, 180 डिग्री माइनस में ये कितना होगा? अल्फा होगा। तभी तो जो ये अल्फा से अल्फा कट जाएगा, इन दोनों का सम कितना आएगा भाई? 180 डिग्री आएगा। तो ये 180 डिग्री माइनस में अल्फा है, तो ये कितना हुआ? अल्फा। अब यहाँ पे आप देखो इन दोनों लाइन को, बी सी और ए डी को, ये दो पैरेलल लाइन है, ये अल्फा है तो ये एंगल कितना होगा? 180 डिग्री माइनस में अल्फा। ये 180 डिग्री माइनस में अल्फा है तो आप अगर इन दोनों लाइन को देखोगे डी सी और ए बी को, और ये ट्रेवर्स लाइन काट रही है तो ये 180 डिग्री माइनस में अल्फा, तो ये कितना होगा भैया? अल्फा होगा। सीधा सा कंसेप्ट है, इसके बेसिस पे एंगल को यहाँ पे डिफाइन कर दिया गया है। उसके बाद भाई ये हमारा रोम्बस, ठीक है, जिसकी चारों साइड हमारी बराबर हैं, और मैंने एंगल का ही बता दिया, ये एंगल इसके बराबर होता है, ये एंगल इसके बराबर, आमने सामने के एंगल बराबर होते हैं, वो कैसे होते हैं वो मैंने आपको बता दिया। अब हम बात करते हैं यहाँ पे जब इसमें हम कोई डायगोनल मिलाते हैं, ठीक है, ये डायगोनल मिला दिया, एक डायगोनल, डायगोनल जब बाइसेक्ट करेगा वर्टेक्स एंगल को इनको, तो यहाँ पे हम क्या क्या देखने को मिलेगा देखो, जब हम डायगोनल खींचेंगे ना तो जो ये एक डायगोनल है ये इस रोम्बस को दो बराबर भागों में बांट रहा है। ये जो ट्रायंगल और ये दोनों ट्रायंगल का एरिया बराबर होगा क्योंकि ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हैं। कॉन्ग्रुएंट कैसे होंगे भैया, देखो ये जो एंगल मैंने अभी आपको बताया, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल तो आमने सामने के एंगल बराबर होंगे। हाँ जी, ये जब आ, हमारा क्या है बाइसेक्ट कर रहा है तो ये हमारा एंगल पूरा अगर ये इस एंगल को, ये जो एंगल बाइसेक्टर है या ये जो हमारा डायगोनल है, ये इस एंगल को दो बराबर टुकड़ों में का दो बराबर टुकड़ों में बांटेगा। क्यों बांटेगा भैया, अब देखो कैसे, यही चीज आपने समझनी है। ये लाइन इसके पैरेलल है, ये लाइन इसके पैरेलल है, राइट। हाँ जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ओके। अगर आप इस लाइन को देखो बीसी को और ये अपनी जो एडी है यहाँ पे इनको खींच लिया, ये जो डायगोनल है ये कुछ इस तरह से है भाई, हाँ जी बिल्कुल है, इसको आगे बढ़ा दो। तो मैंने यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में GEOMETRY चैप्टर के अगर आपने ध्यान दिया हो तो अल्टरनेट एंगल की बात की थी हमने। ये एंगल अगर हमारा थीटा है तो ये एंगल कितना होगा, ये भी थीटा होगा। ये एंगल हमारा अल्फा है तो ये कितना होगा भैया, ये भी अल्फा होगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अल्टरनेट एंगल क्या है, बराबर होते हैं। या फिर आप इसको थीटा मान लो, इसको भी थीटा मान लो, ये भी थीटा होगा, समझ रहे हो। अल्टरनेट एंगल के हिसाब से जब दो पैरेलल लाइन को एक ट्रेवर्स लाइन काटती हो तो उसके जो अल्टरनेट एंगल हैं वो बराबर होते हैं। यहाँ पे ये दो पैरेलल लाइन है ए डी और जो हमारी बी सी पैरेलल लाइन है, उसको ये जो डायगोनल है ये क्या एक ट्रांसवर्सल लाइन है जो काट रही है भैया दोनों को बराबर, दोनों दोनों पैरेलल लाइन को काट रही है। हाँ जी, तो अगर ये हमारा एंगल थीटा है तो ये कितना होगा भाई, थीटा होगा। होगा कि नहीं होगा भाई, इतनी बात तो आप लोगों को समझ में आई होगी। ये भी हमारा अगर थीटा है तो ये कितना होगा, ये भी थीटा होगा भाई, होगा कि नहीं होगा? हाँ जी बिल्कुल होगा अल्टरनेट एंगल के हिसाब से। अच्छा हो गया, ये पूरा एंगल हमारा कितना, क्योंकि भाई एक सीधी सी बात है, ये आप कहोगे ये आपने एक तो थीटा ले लिया उसके हिसाब से ये बता दिया थीटा, तो ये भी थीटा क्यों लिया? अरे भाई साहब इसलिए लिया है क्योंकि रोम्बस के अंदर आप डायगोनल तो आपने बेशक खींच दिया हो, लेकिन ये एंगल ए और एंगल सी तो आपस में बराबर हैं। अभी जो मैंने आपको प्रॉपर्टी बताई, एंगल बी और एंगल डी बराबर होंगे, एंगल ए और सी बराबर होंगे। अगर मैं यहाँ पे अल्फा ले लूँगा तो ये बराबर कैसे होंगे? फिर मैंने हो जाएंगे बराबर। थीटा प्लस में अल्फा बोलना पड़ेगा, यहाँ पे थीटा प्लस में अल्फा बोलना पड़ेगा, वो थोड़ा सा लिखने में और ज़्यादा कैलकुलेटिव हो जाएगा। लिख सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर आपको दो नंबर, दो अल्फ़ाबेट लिखने पड़ेंगे। अब मैंने इसको भी थीटा मान लिया, इसको भी थीटा मान लिया। भाई ये हमारा अल्टरनेट एंगल के हिसाब से अगर इसको थीटा माना तो ये भी थीटा होगा, इसको थीटा माना तो ये भी क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। अब मेरे लिए सिर्फ क्या लिखना है, मैंने एंगल ए बराबर होगा एंगल सी के, तो एंगल ए क्या हुआ टू थीटा, और एंगल सी भी क्या हो गया टू थीटा। इजी है, वरना फिर मेरे को ऐसे लिखना पड़ता है एल थीटा प्लस में alpha is equal to theta plus में अल्फा, ये ऐसे लिखना पड़ता। लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कभी आप सोचो यार दिक्कत क्या है, लिख सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, इतनी बात होगी, आपको समझ में आ गई। अब आप ये देखो, जो मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में बोली बात कि जब हम डायगोनल खींचते हैं तो ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। अच्छा, कॉन्ग्रुएंट की प्रॉपर्टी तो मैंने आपको बताई है काफ़ी, भाई एंगल बराबर होने चाहिए या साइड्स बराबर होनी चाहिए, तभी तो हमारे जो ट्रायंगल है वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं। यहाँ पे आप देखो, मैंने अभी आपको बताया था ये एंगल और ये एंगल बराबर है। हाँ जी, इन दोनों ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ, इस ट्रायंगल में और इस ट्रायंगल में ये एंगल रोम्बस के हिसाब से बराबर थे। ये थीटा है, ये थीटा है, इसमें भी ये थीटा है, ये थीटा है, ये पैरेलल साइड, ये पैरेलल साइड, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, ये कॉमन साइड होगी। तो आप, आप तो आप ये बताओ, अब इतनी सारी चीज़ें बराबर होने के बाद क्या ये ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हुए कि नहीं हुए? बिल्कुल हुए यार। तो इसका जो एरिया होगा वही एरिया इसका होगा। इतनी सी बात आप लोगों ने बस समझनी थी और कुछ कहानी नहीं थी, ठीक है। अब आ जाओ भाई, ये अगर हमारा एक और डायग्राम बना देता हूँ मैं, यही चीज़ यहाँ पे बना रहा हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आती चलें चीज़ें जो मैं आपको बताऊँ। इसमें तो कुछ ज़्यादा मंत्र नहीं बताने वाला मैं आप लोगों को। ये अगर हम, ये हमारा टू थीटा है, ये टू थीटा है, तो ये एंगल कितना होगा भाई, ये हो जाएगा 180 डिग्री माइनस में थीटा, टू थीटा, ठीक है। और ये भी क्या हो जाएगा 180 डिग्री माइनस में टू थीटा। कैसे हुआ ये 180 डिग्री माइनस में टू थीटा, मैंने अभी आपको बताया था, ये दोनों एंगल का सम 180 डिग्री के बराबर होता है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। फिर एक और यही आकृति दोबारा बनाता हूँ। भाई साहब, एक एक चीज़ एक बार समझ में आ जाए ना तो फिर बार बार कंसेप्ट को बस एक रिवाइज करना होता है। ये डायगोनल खींच दिया, एक और डायगोनल खींच देता हूँ, ठीक है। ये हमारा थीटा था, ये हमारा थीटा, ये थीटा, ये थीटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना जी ना। ये अभी मैंने आप लोगों को बताया 180 डिग्री माइनस में टू थीटा, बराबर टुकड़े होंगे भाई, कहानी तो यहाँ पे है, वही कहानी यहाँ पे है। तो ये 180 डिग्री माइनस में टू थीटा है, तो इसका आधा कितना हो जाएगा, 180 डिग्री माइनस में टू थीटा का आधा करो, दो से काटो, 90 माइनस में थीटा आ जाएगा। ये और ये कितना आ जाएगा नब्बे माइनस में थीटा और नब्बे माइनस में थीटा, इन दोनों का सम करोगे 180 डिग्री माइनस में टू थीटा आएगा, हाँ जी आएगा। ऐसे ही ये हो जाएगा नब्बे माइनस में थीटा और ये हो जाएगा नब्बे माइनस में थीटा। वही अल्टरनेट एंगल के हिसाब से कह लो, या जो हमने यहाँ पे बात समझी कि ये जब टू थीटा हो गया हमारा तो ये 180 डिग्री माइनस में थीटा हो जाएगा। जब दूसरा डायगोनल खींचेंगे तो भैया ये आधा आधा हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा अल्टरनेट एंगल के हिसाब से? हाँ जी। अब यहाँ पे आप लोगों ने जो बात समझनी है वो क्या है कि भैया ट्रायंगल ए बी और डी, ये जो ट्रायंगल है मैं अगर आप देखोगे ये साइड ये साइड बराबर होती है, ये साइड रोम्बस की चारों साइड बराबर होती हैं, दो साइड बराबर दो एंगल बराबर। ये angle triangle A B D में देखो आप, ये नब्बे माइनस में थीटा, ये नब्बे माइनस में थीटा, दो एंगल बराबर दो साइड बराबर, ये और ये दोनों बराबर हैं, बराबर है कि नहीं है भाई? हाँ बिल्कुल। तो ये जो ट्रायंगल है हमारा ये इसके बराबर हो जाएगा, ये पूरा ट्रायंगल इसके बराबर हो जाएगा। ये मैंने अभी आप लोगों को बताई है ना, आप लोगों को इतनी बात समझ में आ गई होगी भाई दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए, हाँ जी, इधर से ये दोनों हो गए, ये डायगोनल खींचा तो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। मैंने एरिया बता दिया आपको, बराबर होगा, अच्छा बराबर होगा, इसका एरिया इसके बराबर होगा, ठीक है। ये जो, अ, अ, ये वो पॉइंट लगा लो, जो ओडी है वो पैरेलल होगा इसके ओबी के, और ये जो ओ ए या ओ ए है ये इसके पैरेलल होगा, ठीक है। ये दोनों, ये और ये दोनों बराबर होंगे, ओ सी और ओ ए, ठीक है। ये जो डायगोनल है एक दूसरे को कितने पे, कौन से एंगल पे बाइसेक्ट करेंगे भैया, तो ये 90 डिग्री पे। ये बात आप लोगों ने समझनी है, याद रखनी है, थ्योरी में पूछ लेगा। जो रोम्बस के डायगोनल है एक दूसरे को कितने डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं, तो भैया 90 डिग्री पे, ठीक है। अब अच्छा, ये तो दो दो ट्रायंगल का तो मैंने बता दिया डायगोनल खींचे जब, ठीक है, लेकिन ये जो चार ट्रायंगल बन गए इनका एरिया बताओ, तो इसका एरिया वन है तो इसका भी वन होगा, इसका भी वन होगा, इसका भी वन होगा। चार रोम्बस में जो ये डायगोनल खींचने के बाद चार ट्रायंगल बनेंगे, इनका एरिया क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। और ये जो चारों ट्रायंगल हैं एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट होंगे, आप देख सकते हो एंगल के हिसाब से। इसमें भैया ये जो थीटा 90 माइनस में थीटा, ये 90 डिग्री, ठीक है, इसमें थीटा 90 माइनस में थीटा 90 डिग्री, ये साइड ये साइड बराबर होंगे भाई, ये साइड और ये साइड, सारे ट्रायंगल आपस में क्या है, एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट होंगे भाई, सीधी सी बात है। एंगल वही सारी चीज़ें, एंगल सेम है, साइड सेम है, तो बराबर होंगे कि नहीं होंगे, बिल्कुल होंगे। पॉइंट ये है। और दूसरा ये है कि भाई जो एसी है वो not equal to BD है। क्या जो एसी है ना, ये एसी वाली जो भुजा है ये तो बड़ी हो, एसी वाली भुजा है रोम्बस में, ये बड़ी होती है और बीडी हमारी छोटी होती है। ये बात आप ध्यान रखना। ये जो एंगल होता है ना, ये जो एसी बनी होती है भैया, ये ऑब्ट्यूस एंगल के सामने बनी होती है। ये हमारा एंगल होता है बड़ा, ऑब्ट्यूस एंगल होता है नब्बे डिग्री से बड़ा और एक सौ अस्सी डिग्री से छोटा। और ये जो एंगल होता है ना, इसके सामने जो भुजा बनी होती है वो होती है छोटी, ये अक्यूट एंगल होता है भैया हमारा। ये बात आपने ध्यान रखनी है कि रोम्बस में जो डायगोनल दोनों खींचे जाएँगे वो बराबर नहीं होते हैं, एसी और बीडी बराबर नहीं है। ऑब्ट्यूस एंगल के सामने बड़ी भुजा होती है, अक्यूट एंगल के सामने छोटी भुजा होती है, ये आप ध्यान रखना। और दूसरा क्या है, मैंने अभी आपको बताया ना कि ये पैरेलल है, जो ओडी है वो बराबर होगी हमारी ओबी के, ठीक है। ये इसके जो हमारी ये बीडी है ना, बीडी डायगोनल है, इसके दो बराबर टुकड़े कर रही है ये जब काट रहे हैं एक दूसरे पे, लेकिन ये दोनों लाइन बराबर नहीं है, ये इसके बराबर आधा आधा टुकड़ा हो रहा है, और जो एसी के बराबर टुकड़े कर दो दो, तो भाई ओ ए बराबर होगा हमारा ओ सी की। ये बात आपने बेसिक बेसिक ध्यान रखनी है रोम्बस में। रोम्बस का पेरीमीटर क्या होता है, तो रोम्बस की जब चारों साइड ही ए है सेम है तो रोम्बस का पेरीमीटर हो जाएगा फोर ए। ये बात आपने ध्यान रखनी है, रोम्बस का पेरीमीटर कितना होगा, फोर ए। उसके बाद भाई कंसेप्ट है रोम्बस में ही, अगर रोम्बस का हमें जो अगर रोम्बस में हमें डायगोनल गिवन है, ये हमारा एक रोम्बस है जिसमें हमें ये सॉरी ये सीधी रेखा है, ठीक है, <laughs> ए बी सी डी, इसमें पॉइंट ये है कि इस रोम्बस के जो डायगोनल है ना वो हमें गिवन है, डाटा गिवन है, वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, तो क्या हम इस रोम्बस का एरिया निकाल सकते हैं? ये ओ पॉइंट हो गया, ये नब्बे डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं, ये बात आप लोगों ने अभी तक समझ ली होगी, ठीक है। तो क्या, और रोम्बस की चारों साइड क्या होती हैं भैया, बराबर होती हैं। तो हमारा यहाँ पे कंसेप्ट ये है कि रोम्बस के अगर हमें डायगोनल गिवन है तो क्या हम रोम्बस का एरिया निकाल सकते हैं? वो कैसे निकालेंगे रोम्बस का एरिया? देखो भैया, रोम्बस का एरिया कैसे निकालेंगे, जो एसी डायगोनल है उसको हम लेट कर लेते हैं डी वन है, और जो बी डी डायगोनल है उसको हम लेट कर लेते हैं वो डी टू है, ठीक है जी। और ओ सी क्या हो जाएगा, ओ सी हमारा ये ओ से लेके सी, तो भैया ये हो जाएगा इसका ए सी का आधा, तो ओ सी हो जाएगा डी वन बाई टू, और ये जो ओ ओ ए है ये भी हो जाएगा डी वन बाई टू, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें अगर हम बी ओ ओ बी की बात करें तो ओ बी हो जाएगा भाई बी डी का आधा, बी डी क्या है डी वन, डी टू हमने लेट किया तो डी टू का हाफ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ट्रायंगल बी ओ सी को देखो भाई, ट्रायंगल बी ओ और सी, इसमें आ, ये नब्बे डिग्री है ना, तो ट्रायंगल बी ओ सी को देखोगे तो ये हमारी भुजा कितनी थी, ओ बी हमारी हमने आधी डी टू बाई टू और ये थी डी वन बाई टू, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे आप पाइथागोरस प्रमेय लगा दो इस पे, ये हाइपोटेनस हमारी कितनी है, ट्रायंगल बी ओ सी में हमने हाइपोटेनस लगा, पाइथागोरस प्रमेय लगानी है, तो ये हो जाएगा A square is equal to ये भैया डी वन बाई टू का स्क्वायर प्लस में डी टू बाई टू का स्क्वायर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब स्क्वायर कर दो और खोल लो चीज़ों को भाई, डी वन का स्क्वायर अपॉन में दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, डी टू का स्क्वायर अपॉन में चार, ठीक है। और एलसीएम ले लेंगे तो ये हो जाएगा भाई, एलसीएम ले लो और ये इधर मल्टीप्लाई कर दो, डी वन का स्क्वायर प्लस में डी टू का square is equal to four की इधर मल्टीप्लाई होगी तो क्या आएगा भाई, फोर ए स्क्वायर आ जाएगा। हाँ जी बिल्कुल आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उम्मीद करता हूँ इतनी बात आपको समझ में आई होगी, ठीक है। और भाई रोम्बस का एरिया क्या होता है, यहाँ पे लिख देते हैं, रोम्बस का एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है एक बटे दो गुणा में D one by two into में डी टू बाई टू और इसमें कर दो आप चार से मल्टीप्लाई। कैसे किया आप समझ रहे हो आप बात को? ये इतनी सी चीज़ क्या है बताओ, ट्रायंगल का एरिया इसका कितने ट्रायंगल हैं, एक दो तीन चार, चार से मल्टीप्लाई कर दी, समझ रहे हो आप बात को। एक बटे दो गुणा में नब्बे डिग्री बनाने वाली साइड, नब्बे डिग्री बनाने वाली इस ट्रायंगल में देखो, ट्रायंगल बी ओ सी से नब्बे डिग्री बनाने वाली साइड कौन सी है, डी वन बाई टू और डी टू बाई टू, वही मल्टीप्लाई की है। चार से इसलिए मल्टीप्लाई किया है, चार ट्रायंगल है तो चार ट्रायंगल की मल्टीप्लाई, एक ट्रायंगल का पता है एरिया, चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, चारों का इक्वल होता है तो पूरे रोम्बस का एरिया नहीं आ जाएगा बिल्कुल, ये जब डायगोनल हमें गिवन है तो ठीक है। तो भाई ये हो जाएगा एक बटे दो D one D two upon में फोर गुना में चार, चार से चार कट जाएगा, ये आ जाएगा एक बटे दो डी वन और गुणा में डी टू। ये एरिया निकालने का फॉर्मूला है जब हमें रोम्बस के डायगोनल की वैल्यू गिवन हो, सीधा फॉर्मूला। मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये इतना सा कंसेप्ट समझ में आया होगा। तो आज हम इस वीडियो में गाइज ये कंसेप्ट ही करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आगे हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। Thank you so much. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो गाइज सब्सक्राइब करना।